AasanPal के इस एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि धतूरा भगवान भोलेनाथ को क्यों प्रिय है, उन्हें धतूरा क्यों चढ़ाया जाता है और धतूरा चढ़ाने के क्या-क्या लाभ होते हैं। आज हम आपको एक छोटी सी पौराणिक कथा भी बताएंगे कि उसके चलते भगवान भोलेनाथ को यह क्यों प्रिय है। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल AasanPal को सब्सक्राइब न किया हो तो आप जल्दी से जल्दी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिखिए। भगवान भोलेनाथ को धतूरा बहुत पसंद है। यह जहरीला होता है, इसके बावजूद भी भगवान को यह बहुत प्रिय होता है। इसको चढ़ाए बिना हमारी पूजा पूरी नहीं मानी जाती है। यदि आप धतूरा चढ़ा रहे हैं तो आपको यदि काला नीला वाला मिलता है धतूरा, जैसा कि आप देख रहे हैं, तो यह धतूरा ज़्यादा उत्तम माना जाता है, नहीं तो आप सफ़ेद वाला भी चढ़ा सकते हैं। पौराणिक कथाओं की माने तो जब समुद्र मंथन हुआ था तो समुद्र मंथन में बहुत सारी चीज़ें निकली हुई थी, लेकिन जब विष निकला हुआ था तो यह किसी ने धारण नहीं किया था। उस समय भगवान भोलेनाथ ने संपूर्ण सृष्टि के भले के लिए विष को धारण किया था, धारण किया था यानी विष को पिया था और उन्होंने पीने के बाद गले तक ही उसको और सीमित रखा था, गले से नीचे अपने शरीर पर नहीं उतरने दिया था, जिसकी वजह से उनका गला नीला हो गया था। इसीलिए भगवान भोलेनाथ को नीलकंठ बाबा के नाम से भी जाना जाता है। चूँकि विष गले में अटका हुआ था, गले में गले तक ही सीमित था, जिसकी गर्मी की वजह से, विष के कुप्रभाव की वजह से भगवान भोलेनाथ के मस्तिष्क में गर्मी आ गई थी, विष का प्रभाव हो गया था, तो इसकी वजह से वो मूर्छित हो गए थे। तो उस समय पूरी पृथ्वी पर एकदम हड़कंप मच गया था कि अब पूरी सृष्टि का कैसे क्या होगा। तो उस समय सारे देवी देवता बहुत परेशान थे। तब माता आदिशक्ति के आदेशानुसार भगवान भोलेनाथ को धतूरा और भांग के पत्ते उनके सिर पर रखे गए और निरंतर जल प्रवाह किया गया, जल की धारा उन पर लगाई गई, प्रवाह किया गया। तब धीरे धीरे जाके विष के प्रभाव से भगवान भोलेनाथ मुक्त हुए। तभी से भगवान भोलेनाथ को धतूरा और भांग चढ़ाया जाने लगा और यह उनका प्रिय हो गया। जो भी भक्त, जो भी साधक, जो भी इंसान, जो भी जन भगवान भोलेनाथ को धतूरा चढ़ाते हैं तो उनके शरीर के सारे विकार हैं, सारी बीमारियां हैं, कठिन से कठिन, जटिल से जटिल रोग भी, बीमारियां भी ठीक हो जाती हैं। और इसके साथ साथ हम इंसान हैं, हमसे जाने अनजाने में हम झूठ भी बोल जाते हैं, तो उस झूठ चूँकि पाप है तो उस पाप से मुक्ति के लिए भी धतूरा चढ़ाया जाता है। यदि हम धतूरा चढ़ाते हैं तो उससे हमारे जो झूठ बोलने का पाप है ये पाप कट जाता है। और इसके अलावा जो संतान सुख दो प्रकार का होता है, एक तो वो जिनको औलाद नहीं है और दूसरा वो जिनकी औलाद है लेकिन उस उनके नियंत्रण में नहीं होती है, उनकी बात नहीं मानती है, तो उनका औलाद होना ना होने का कोई मतलब नहीं होता है। तो ऐसे लोगों की जो भी इच्छा होती है, कामना होती है यानी संतान सुख की, तो सारी इच्छाएं इनकी ये पूरी होती हैं। तो आप धतूरा भगवान भोलेनाथ को ज़रूर चढ़ाइए, सोमवार को आप ज़रूर चढ़ाएं और सावन का महीना लगा हुआ है तो इसका विशेष फल प्राप्त होता है। तो यह वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइए। यदि आप भगवान भोलेनाथ के भक्त हैं तो ओम नमः शिवाय कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। अपना ध्यान रखिए। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।